हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है sentence part two. First part में हमने सेंटेंस की डेफिनेशन और कुछ एग्जांपल किए थे। आज हम करेंगे असर्टिव सेंटेंस, निश्चयात्मक वाक्य। A sentence that makes a statement or declaration is called assertive sentence. वे वाक्य जिसमें साधारण रूप से कोई बात या कथन कहा जाए उन्हें साधारण या निश्चयात्मक वाक्य कहते हैं। Assertive sentence are two types, दो टाइप के होते हैं। सकारात्मक वाक्य, अफर्मेटिव सेंटेंस, जिसे हम सकारात्मक वाक्य बोलते हैं। A sentence which states something which shows affirmation is called affirmative sentence. वे वाक्य जिनमें स्वीकार योग्य कथन कहा गया हो सकारात्मक वाक्य कहलाते हैं। एग्जाम्पल है, झंकार एक होशियार लड़का है। Jhankar is an intelligent boy. Negative sentence, नकारात्मक वाक्य। सकारात्मक वाक्य और नकारात्मक वाक्य। नकारात्मक वाक्य यानी कि नेगेटिव सेंटेंस में होगा a sentence which states something which shows denial is called negative sentence. वे वाक्य जिनमें नकारात्मक शब्दों का प्रयोग होता हो नकारात्मक वाक्य कहलाते हैं। सुनील एक होशियार लड़का नहीं। Sunil is not an intelligent boy. Second number पे आता है इंटेरोगेटिव सेंटेंस, प्रश्नवाचक वाक्य। A sentence which ask question और inquiries about something is called interrogative sentence. वे वाक्य जो प्रश्न पूछें या किसी के बारे में खोज करें प्रश्नवाचक वाक्य कहलाते हैं। Interrogative sentences are of two types. Sentence starting with helping verb, सहायक क्रिया से प्रारंभ होने वाले वाक्यों का उत्तर हाँ या ना में आता है। एग्जाम्पल, क्या सुनील एक ईमानदार लड़का है? Is Sunil an honest boy. यहाँ पर इज हेल्पिंग वर्ब है यानी कि सहायक क्रिया, और ये स्टार्ट हो रहा है इससे, is Sunil an honest boy. क्या राम पढ़ रहा होगा? Will Ram be reading. Will यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है, सहायक क्रिया है, और उसी से ये स्टार्ट हो रहा है। दूसरा पार्ट है इसका sentence starting with question word. Question word से जो सेंटेंस स्टार्ट होते हैं, जैसे व्हाट, वाई, हु। प्रश्नवाचक शब्दों से प्रारंभ होने वाले वाक्यों में किसी तथ्य की पूर्ण खोज की जाती है। एग्जाम्पल, तुम्हारा प्रधानाध्यापक कौन है? Who is your headmaster. तुम्हारा नाम क्या है? What is your name. Imperative sentence, आज्ञा सूचक वाक्य। A sentence which shows order, advice, suggestion prohibition and request is called imperative sentence. वाक्य जिनमें आज्ञा, सलाह, सुझाव, प्रार्थना आदि हो, आज्ञा सूचक वाक्य कहलाते हैं। एग्जाम्पल है, यहाँ आइए, कम here, order. कृपया दरवाज़ा बंद कीजिए, please shut the door. Request है, धूम्रपान मत कीजिए, डोंट स्मोक। ऑप्टेटिव सेंटेंस, कामना सूचक वाक्य। A sentence which shows a wish, a blessing or a prayer is known as optative sentence. ऐसे वाक्य इच्छा, प्रार्थना या शुभकामना आदि दर्शाते हों, कामना सूचक वाक्य कहलाते हैं। अंग्रेजी में ऐसे वाक्य विश में से प्रारंभ होते हैं। एग्जाम्पल, आपकी यात्रा सुखद हो, wish you happy journey, blessing दी जा रही है। आपका भाग्योदय हो, wish him best of luck, blessings है। भगवान आपको लंबी आयु दे, मे यू लिव लॉन्ग, ये विश किया जा रहा है। भगवान आपकी मदद करें, may God help you, exclamation mark के साथ। प्रेयर, प्रार्थना। मे से प्रारंभ होने वाले कामना सूचक वाक्य ऑप्टेटिव सेंटेंस के अंत में विस्मयादिबोधक चिन्ह लगाते हैं। नेक्स्ट है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, विस्मयादिबोधक वाक्य। A sentence which shows mental passions, thoughts, sudden feelings of mind is known as exclamatory sentence. वाक्य जो अचानक आए हुए विचारों या मानसिक भावनाओं को प्रकट करें, विस्मयादिबोधक वाक्य कहलाते हैं। विस्मयादिबोधक वाक्यों के अंत में विस्मयादिबोधक चिन्ह लगाते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स हैं। वाह वाह, हमारी टीम ने मैच जीत लिया, hurray, our team is has won the match. Hurray के बाद क्या आ जाएगा? Exclamation mark. ओह अनिल यहाँ है, ओह अनिल इज here. Of Orissa में कई लोग मारे, alas many people died in Orissa. What तथा हाउ का प्रयोग करके भी विस्मयादिबोधक वाक्य बनाए जाते हैं। ऐसे वाक्यों के अंत में सहायक क्रिया या क्रिया के बाद में विस्मयादिबोधक चिन्ह लगाया जाता है। एग्जाम्पल है, झनकार इतना अच्छा लड़का है, what a good boy Jhankar is, exclamation mark. वे कितना धीरे चल रहे हैं, how slowly they are walking, exclamation mark. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लें या फिर आप इनको नोट डाउन करें अपनी नोटबुक में। किसी भी तरह का कोई आपको डाउट है, क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।